देश में ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों के बीच लोग क्रिसमस और नए साल का जश्न मनाने की प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच कुछ ऐसे देश हैं जिन्होंने एहतियात बरतते हुए नए साल और क्रिसमस का सेलिब्रेशन पर ब्रेक लगा दिया है या लगाने वाले हैं। जी हां, नीदरलैंड ने 14 जनवरी तक संपूर्ण लॉकडाउन लगा दिया है। वहां अब स्कूल, कॉलेज, म्यूजियम, पब और आपको बता दें रेस्टोरेंट पूरी तरह से बंद रहेंगे। वहीं अमेरिका और ब्रिटेन की सरकारें क्रिसमस और नए साल पर भीड़ को देखते हुए आंशिक लॉकडाउन या प्रतिबंध लगा सकती हैं। ब्रिटेन में फिलहाल नाइट क्लब और पार्टियों में जाने से पहले वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट दिखाना अनिवार्य कर दिया गया है। इजराइल की बात करें तो इजराइल ने आज से अमेरिका, कनाडा और जर्मनी सहित 10 देशों से नो फ्लाइट लिस्ट में डालकर यात्रा पर प्रतिबंध लगा दिया है। फ्रांस की बात करें तो यहाँ की सरकार ने क्रिसमस और नए साल पर आतिशबाजी पर पूरी तरह प्रतिबंध लगा दिया है ताकि लोग इकट्ठा ना हो सके। इसके अलावा आयरलैंड ने पब और बार में रात को 8 बजे के बाद एंट्री बंद करने का आदेश जारी कर दिया है। भारत की बात करें तो ओमिक्रॉन के मामले बढ़कर अब 161 हो चुके हैं। दिल्ली में पिछले 6 महीने में पहली बार एक दिन में 100 से ज्यादा कोरोना के केस सामने आए हैं। ऐसे में राज्य के हिसाब से देखें तो महाराष्ट्र में 54 अब तक ओमिक्रॉन के केस हैं, दिल्ली में 32, तेलंगाना में 20, राजस्थान में 17, गुजरात में 13, केरल में 11, कर्नाटक में 8, uttar pradesh में 2, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, चंडीगढ़ में ओमिक्रॉन का एक एक केस सामने आया है। तो ओमिक्रॉन का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। सावधान और सतर्क रहने की समय बहुत ज्यादा जरूरत है।